जय श्री कृष्ण मित्रों। मित्रों 22 दिसंबर 2021 बुधवार को संकष्टी चतुर्थी है। इस दिन भगवान गणेश जी की श्रद्धापूर्वक पूजा आराधना करने से और संकष्टी चतुर्थी की श्रद्धापूर्वक व्रत कथा श्रवण करने से आपकी हर मनोकामना पूर्ण होगी और सभी संकट आपके दूर होंगे, कार्य में भी आपको सफलता मिलेगी। तो मित्रों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने ही चैनल AstroGuru Ji में। यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब यदि नहीं किया हो तो अभी सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को अवश्य दबाएं, जिससे हमारे अगले आने वाले नए वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंचे। आप नित्य नई नई ज्ञानवर्धक जानकारियां व नित्य का राशिफल हमारे चैनल से प्राप्त करते रहें। तो संकष्टी चतुर्थी का मतलब होता है संकट को हरने वाली चतुर्थी। भगवान गणेश जी अपने भक्तों की सभी परेशानियों को हर लेते हैं, इसीलिए इन्हें विघ्नहर्ता और संकट मोचन कहा जाता है। संकष्टी चतुर्थी के दिन भगवान गणेश जी का व्रत करने से व्यक्ति की हर मनोकामना पूर्ण होती है। मान्यता ऐसी है कि संकष्टी चतुर्थी के दिन इनकी कथा सुनने से भगवान गणेश जी की विशेष कृपा मिलती है, सभी संकटों का नाश होता है। तो दिनांक 22 दिसंबर 2021 बुधवार के दिन संकष्टी चतुर्थी का व्रत रहेगा। तो साल की अंतिम संकष्टी चतुर्थी 22 दिसंबर को यानी कल मनाई जाएगी। इस दिन भगवान गणेश जी के लिए व्रत रखा जाता है और विधिवत उनकी पूजा आराधना होती है। भगवान गणेश जी अपने भक्तों की सभी परेशानियों को हरण कर लेते हैं, इसीलिए इन्हें विघ्नहर्ता और संकट मोचन कहा जाता है। संकष्टी चतुर्थी के दिन भगवान गणेश जी का व्रत करने से और कथा को सुनने से हर मनोकामना पूर्ण होती है। मान्यता ऐसी है कि संकष्टी चतुर्थी के दिन इनकी व्रत कथा को सुनने से भगवान गणेश जी की कृपा से सभी बिगड़े हुए काम बनते हैं। तो संकष्टी चतुर्थी का शुभ मुहूर्त इस प्रकार से रहेगा। पूजा का मुहूर्त रात्रि आठ बज के पंद्रह मिनट से आरंभ होकर के रात्रि नौ बज के पंद्रह मिनट तक अमृत काल का समय रहेगा। और चंद्र दर्शन का मुहूर्त रहेगा रात्रि आठ बज के तीस मिनट से आरंभ होकर के तो रात्रि नौ बज के तीस मिनट तक का समय चंद्र दर्शन का रहेगा। इस समय अवधि में आपको चंद्र देवता की पूजा आराधना अर्घ्य देना चाहिए, गंध पुष्प अक्षत चढ़ाना चाहिए। तो पूजा विधि इस प्रकार से है कि आपको प्रातःकाल ब्रह्म मुहूर्त में स्नान करना चाहिए, साफ स्वच्छ वस्त्र पहनना चाहिए। इस दिन लाल रंग के वस्त्र धारण करना बेहद ही शुभ माना जाता है। गणपति जी की पूजा करते समय व्यक्ति को अपना मुंह पूर्व या उत्तर दिशा की ओर रखना चाहिए। पूजा में तिल, गुड़, लड्डू, पुष्प, तांबे के कलश में जल, धूप, चंदन, प्रसाद के तौर पर केला या नारियल आपको रखना चाहिए। मोदक आप रख सकते हैं। गणेश जी को रोली अर्पित करना चाहिए, पुष्प और जल अर्पित करना चाहिए, दूर्वा अवश्य चढ़ाना चाहिए। संकष्टी चतुर्थी को भगवान गणेश जी को तिल के लड्डू और मोदक का भोग अर्पित करें। पूजा समाप्त होने के बाद सभी को प्रसाद वितरण करें। रात्रि को चंद्रमा को देखने के बाद, अर्घ देने के बाद इस व्रत को आपको खोलना चाहिए।
तो संकष्टी चतुर्थी की महापुण्यदायिनी व्रत कथा इस प्रकार से है। इस दिन इस व्रत कथा को श्रद्धापूर्वक एकाग्र मन से श्रवण करने से भगवान गणेश जी की कृपा से सभी दुख संकट दूर हो जाते हैं। तो पौराणिक कथा के अनुसार एक बार माता पार्वती जी और भगवान शिव जी नंदी के पास बैठे हुए थे। तभी अचानक माता पार्वती जी की चौपड़ खेलने की इच्छा हुई, लेकिन वहां उन दोनों के अलावा तीसरा कोई नहीं था जो इस खेल में निर्णायक भूमिका निभा पाए। तो समस्या का समाधान करते हुए शिव जी और पार्वती जी ने मिलकर के एक मिट्टी की मूर्ति बनाई, उसमें प्राण डाल दिए। शिव पार्वती जी ने मिट्टी से बने बालक को खेल देख करके सही फैसला लेने का आदेश दिया। खेल में माता पार्वती जी बार बार भगवान शिव जी को मात दे रही थी, यानी शिव जी को हरा रही थी। तो चलते खेल में एक बार गलती से बालक ने माता पार्वती जी को हारा हुआ घोषित कर दिया। तो इससे नाराज होकर के माता पार्वती जी ने क्रोध में आकर के उस बालक को श्राप दे दिया और वह लंगड़ा हो गया। बालक ने अपनी भूल के लिए माता से बार बार क्षमा मांगी। बालक के निवेदन को देखते हुए माता पार्वती जी ने कहा कि अब श्राप वापस नहीं हो सकता है, लेकिन एक उपाय से श्राप से मुक्ति पा सकोगे। माता ने कहा कि संकष्टी चतुर्थी वाले दिन पूजा करने से इस जगह पर कुछ कन्याएं आती हैं, तुम उनसे व्रत की विधि पूछना और उस व्रत को सच्चे मन से आप करना। तो बालक ने व्रत की विधि को जान करके पूरी श्रद्धापूर्वक संकष्टी चतुर्थी का यह व्रत किया। उसकी सच्ची आराधना से भगवान गणेश जी प्रसन्न हो गए और इस उस बालक की इच्छा पूरी करी। उसकी इच्छा पूछी बालक से। बालक ने माता पार्वती जी और भगवान शिव के पास जाने की अपनी इच्छा जताई। भगवान गणेश जी ने उस बालक को शिवलोक पहुंचा दिया, लेकिन जब वह पहुंचा तो वहां उसे केवल भगवान शिव ही मिले। माता पार्वती जी शिव से नाराज होकर के कैलाश पर्वत छोड़ करके चली गई थी। जब शिव ने उस बच्चे को पूछा कि तुम यहाँ कैसे आए हो, तो उसने बताया कि गणेश जी की पूजा से उसे यह वरदान प्राप्त हुआ है। यह जानने के बाद भगवान शिव ने पार्वती जी को मनाने के लिए उस व्रत को किया। उसके बाद माता पार्वती जी भगवान शिव से प्रसन्न होकर के कैलाश पर्वत पर वापस लौट आई। तो इस प्रकार से यह व्रत कथा पूर्ण होती है। इस दिन इस कथा को सुनने से सभी दुख संकटों का नाश होता है, कार्य में सिद्धि मिलती है, मनोकामनाएं पूर्ण हो जाती है। तो मित्रों, आशा करता हूँ कि आपको हमारी यह ज्ञानवर्धक जानकारी पसंद आई होगी। यदि आपको पसंद आई हो तो आप हमारे वीडियो को लाइक व अधिक से अधिक शेयर अवश्य करें। धन्यवाद। जय श्री कृष्ण मित्रों, फिर मिलेंगे।